उस अफते हमारे चचाजान हमारे गहर आये थे और वो हमारे लिए तौफ़ा भी लाए जो वो जाने से बहले हमें देखकर गए जान मैंने तो अपना तौफ़ा देख लिया है अब तुम देखो के चचाजान तुमारे लिए क्या लाए है यह तो एक छोटा सा घर है अमी जान जान यह घर नहीं मनी बॉक्स है बुराद भाई का तोफ़ा मेरे तोफ़े से ज्यादा अच्छा है मज़े की गेम और मेरा यह मनी बॉक्स जान बेटा बुरी बाई ऐसे नहीं कहते हर तोफ़ा अच्छा होता है देखो तो यह कितना खुबसूरत है यह देखो इसकी छट में एक सुराख है यहां से तुम कॉइंस इसमें डालोगे और जब तुम्हें पैसों की जरूरत पड़ेगी तो इस हिस्से से तुम निकाल भी सकते हो तो अब बताँ कैसा है तुम्हारा तौफ़ा इसके कलर्स कितने अच्छे हैं देखो जान जी हां है तो यह प्यारा लेकिन यह खाली है हां तो तुम अपनी सेविंग से इसको भर लो और जब यह भर जाएगा तो तुम्हारा तौफ़ा सबसे कीमती हो जाएगा मैं सेविंग करूँगा और फिर उन पैसों से मैं आप सब के लिए और अपने लिए अच्छी अच्छी चीज़े घरीबूँगा ठीक है मीजान मेरी पहली सेविंग मगर यह बॉक्स तो बहुत बढ़ा है और अगर इसके अदर में एक एक कोईन करके डालूँगा तो यह बहुत देर से भरेगा मुझे कुछ और सोचना चाहिए बाबाजान बाबाजान जरा बात सुनिए हाँ जान बाबाजान क्या आप मेरे मनी बॉक्स में कुछ पैसे डाल सकते हैं ताके यह जल्दी भर जाए ठीक है यह लो यह अगर तुम अपनी पॉक्ट मनी से कॉइन ढालोगे तो यह जल्दी भर जाएगा ठीक है बाबाजान यह तो अभी भी खाली लग रहा है मरादाई बात सुने क्या आप मेरे मनी बॉक्स में कुछ कॉइन जाल सकते हैं? ताके यह जल्दी भर जाए मगर मैं क्यों तुम्हारे मनी बॉक्स में कॉइन डालू? तो मैं तो खुद अपनी पॉक्ट मनी से सेफ करने चाहिए ना? मगर मेरी पॉक्ट मनी तो बहुत कम है अगर मैं उसमें से सेफ करके डालूँगा तो यह मनी बॉक्स तो बहुत देर से बरेगा यह लो शुक्रिया मुराद भाई शुक्रिया ये जान बेटा तुम्हें खुद सेविंग करने चाहिए अपनी पॉक्ट मनी से दूसरों से पैसे मांग मांग कर अपने मनी बॉक्स को भरोगी तो सेविंग करना कभी भी नहीं सीख सकोगी जान आप ठीक है रही है अमीजान लेकिन मैं इसे जल्दी से बरना चाहता हूँ शुरू तो करो तुम्हें पता भी नहीं चलेगा और ये भर जाएगा ज्यादा मुश्किल नहीं है ठीक है अमीजान अब मैं खुदी ही सेविंग करूँगा और इसे जल्दी से भर लूँगा बहुत अच्छी बात है बिटा मुझे पता था कि तुम समझ जाओगे मैं तो बोर हो रहा हूँ इस मैनी बॉक्स को भरते भरते मुझे लगता है ये कभी भी नहीं भरेगा जान अगर तुम हर रोज अपनी पॉक्ट मैनी से कुछ सेविंग करोगे तो ये एक दिन सुरूर भर जाएगा कोशिश तो करो हाँ वैसे ये तो मैं जरूर कर सकता हूँ चोक्रिट तो बाबाचान लाई देते हैं तो क्यों नहीं पॉक्ट मैनी सेफ करूँ और इसे ही तक बढ़ लूँ फिर सब के लिए कुछ चा कुछ लूँगा अब भी आइस्ता आइस्ता भर रहा है अगर मैं कुछ दिन और सेविंग करूँगा तो ये जल्दी पूरा भर जाएगा असलम्रेकम बाबाजान आपकी गड़ कहा है गाड़ी रास्ते में खराब हो गई इसलिए मुझे घर टेक्सी करवा के आना पड़ा और मैं तो अपना वालेट भी दुकान पर ही बूलाया अब पैसे कैसे अदा करूँ ऐसा करो अपनी अमी जान के पास जाओ और टेक्सी का कराया ले आओ मगर बाबाजान अमी तो बाजार गई है इद की शॉपिंग करने ओहो अब मैं टेक्सी वाले को कराया कैसे अदा करूँ मुराद बेटा क्या तुम्हारे पास कुछ पैसे पड़े हैं नहीं बाबाजान मेरे पास तो इस वक कोई पैसे नहीं है ये तो बड़ा मसला हो गया शायद मुझे टेक्सी वाले को लेकर दुकान पर वापस जाना पड़े फिर वहां से वालेट लेकर दुबारा गाड़ी वाले के पास जाना पड़ेगा तेकर ना करें, मैं अभी पैसे लेकर आता हूँ लेकिन कहां से? अभी आकर बताता हूँ, मेरा मनी बॉक्स अरे वा, जान तुमने तो इतने ज़्यादा पैसे जमा कर लिये जी बाबा जान, मैंने सेविंग की है आप सबने मिलकर मुझे सेविंग करना सिखाया, शुक्रिया ये तो बहुत ही अच्छी बात है जान बेटा आखिर तुमने सेविंग करना सीख लिया और ये मेरे काम भी आ गए मैं फिर सेविंग करूँगा, ताकर टाइम आने पर फिर सेविंग काम आए शाबाज चान बेटा उस जिमें न सीखा के सेविंग के बहुत से फायदे है पिर अगले दिन बाबा जारी ने हमें इट की शॉपिंग करवाई बहुत मज़ा आया और पता है दोस्तों, मेरा मनी बॉक्स बिलकुल खाली हो गया लेकिन कोई बात नहीं इतर बढ़ जाएगा और फिर मेरी इत कैसी गुजरी ये मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा बलके आपको बात नहीं बताऊंगा क्योंकि अब इस बुक्त में बहुत से पेजिस बाखी है क्योंकि आपको बात नहीं बताऊंगा